लिए अग्याओं अग्याओं प्राइब लिए और तो इस बार जो यूज़ी सी नेट का जो फेपर था वह एंटी के द्वारा कराए गया था अर्था नैशनल टेस्टिंग एजनसी ठीक है तो दिसंबर सन-2008 में जो नेट का पेपर हुआ था तो इसके बार में जान लेते हैं थोड़ा बहुत और उसके बाद जो नौटिफिकेशन है उसके बार में बात करेंगे तो उसके बार जो पेपर की जिम्हेदारी थी वह एंटीओ को दे दीगी थी और एंटीओ ने इस बार जो नेट का पेपर करवाया था तो इस बार जो असिस्टन प्रोबेसर और जूनियर इसर्चर फैलोशिप के लिए जो पेपर हुआ था वह कंप्यूटर आधारी टेस् टो टो टाल पानवर था और सौन अंबरगा था क्यों 밑 उस्टम पचासफी थे दूस्रेस-पर की बात करें तो हम वह उसमें अकर क्वैंसटन की बात करें तो स्थ्पस्चन थे और एक question दो number का था, तो इसलिए 200 number का जो था, second paper था, total की बात करें हम question हो रहे हैं 150, और जो number हो रहे हैं 300, तो 300 number में ही married बनेगी, तो देखिए इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि net के net ने अपने official website पे, जो आपने first और second paper जो है आपने cbt के माध्यम से दिया हुआ है, उसे आप देख सकते हैं, net के website में जाके, तो उस पर किस परकार से देखना है, उसे मापको आगे बताता हूँ, तो आए जानते हैं हमें कैसे देखना है, तो सबसे पहले आपने chrome browser में जाएए आप, chrome में जाने के बाद आपने वहाँ, जो है, website डालनी है, ntanet.nick.in पे आप जो है, इस official website जो है, UGC की, उस पर आप जाएंगे, तो आपको इस परकार का interface सामने आएगा, तो देखे, जो net की optional website है, वो खुल गई है, और यहाँ पे आपको लिखा रहा है, देखे, view, question, paper, and response, जो view, question, paper, and response पे है, आप क्लिक कीजेगा, तो उसके बाद, तो उसके बाद next page खुलेगा, तो यहाँ देखे, आप इसे दो तरह की से खोल सकते हैं, ठीक है, website को, एक तो आप application number, और password के माध्यम से, application number और अपने date of birth से भी खोल सकते हैं, अब application number of date of birth पे क्लिक करेंगे, तो ऐसा interface जो है, आपके सामने आएगा, यहाँ application number है, तो आप application number अपना feel कर दीजेगा, तो उसके बाद date of birth जो है, आपकी date जो है, उसे डाल लीजेगा, और उसके बाद जो है, आपका month और उसके बाद आपका year, जो आपकी date of birth में है, जो आपने feel करते समय जो है, भरा है, उसके बाद देखे, यहाँ पे capture है, तो इसे security फिन, तो इसे आ आप जो है, उतार लीजेगा, इस परकार से देखे, 8T, उसके बाद L है, 129, देखे, मैं यहाँ आप उतार लिया है, उसके बाद आप submit कीजेगा, तो यह जो है, next page पे आ जाएगा, और यहाँ आपको नीचे आना है, और यह देखे, आपना, please click here for display your question paper and your response पे, आप क्लिक क लिजेगा, तो देखे, नया page खुल गया है, और यहाँ देखे, आप देख सकते हैं, जो आपने UGC net December का जो paper दिया है, ठीक है, वो आपने सामने आ जाएगा, तो यह देखे, fast paper है, general aptitude का, तो इसमें देखे, आप question, और यहाँ पर देखे, आपने जो option चूच किया है, दे तो fast paper की बात हुई, उसके बाद आप नीचे आते रहेंगे, तो उसके बाद आपको second paper मिलेगा, तो आगे देखे, यहाँ देखे, यहाँ देखे, तो जो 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 यहाँ पर आपके question आये थे, वो देख लीजेगा, और यहाँ पर आपने जो response दिया था, जो option आपने select किया था, वो नीचे आपको यहाँ पर दिखाए देगा, तो इन्हें आप not भी कर लिजेगा, कि मैंने कौन सा question पर कौन सा option क्लिक किया था, उसके बाद जब optional answer कि आएगी, तो उसके माध्यम से आपको पता चल जाएगा, कि मेरे कितने number बन रहे हैं, तो आप इसे PDF के माध्यम से प्राप्त भी कर सकते हैं, देखें, आप पर प्रिंट लिखा है, इस पर टच करेंगे, तो इस प्रकार का इंटर्फियर्स जो है, आपके सामने आएगा, तो कुछ देर रुखने के बाद देखें, आपके पास save का option आएगा, ठीक है, जिस folder मापके save होगा, तो आब वहाँ से उसको PDF में देख सकते हैं, तो official जो website है, उसका link जो मैं नीचे description में दे दूँगा, उससे आप देख लीजेगा, तो इस वीडिया में इतना ही, thanks to watching my video and take care, bye